पॉट गवाना इसका बस एक ही रोल है जोभी तुम उठाओगे वो तुम्हें खाना पड़ेगा अरी ये क्यासा कलर है ये पिखली हुई चोकलिक का कलर है इससे आशी चीज़े किसे नालें आरे नहीं तरह देखो तो इन क्रैप्स का क्या हुआ गयद करना पंद करो और ये खराब होने से पहले खा लो तो बहुत ही पुरा होट पॉट पॉट था साच में हम वापस आगे ये खुश्बू किसी दिखनी चीज़ दिया है तुम आगे दो बिदा माब आपने क्या मनाया है परिसल वो मैनेजर आए है सुना मिस्टर नॉबी सूप में से ज़ाग निकालो अरे आपने तो बहुत जादा डाल दिया इसमें चिता मत करो मैं इसमें माहिर अब देखो मैं इसे कैसे बनाता अरे नहीं उन्होंने तो जादा डाल दिया और यह जादा नमगै लगता है उन्होंने कुछ जादा ही सांस डाल दी मैंने सुना है कि यह hotpot governor है तो ऐसा है क्या क्या मतलब वो कौन होते है इसका मतलब गो इंसान जो hotpot के पाग दोस्रे लोगों को उसे बनाने का ओर्डर दे, जैसे बनाते हैं, ये समझाएं अच्छा, आज है फ्राइडर्स खाने वाले हैं, ठीक है टोरे मौन, तुम कुछ करने ही सकते क्या हाँ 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 हौड पोड, गवं, ये हाट पोड गवं, ग्याजट उनके लिए ठीक रहेगा हाँ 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 अरे, ये क्या, ये बोड शुखा दे हो गया क्यो मारा वोमें से छोने सकते मैं ही हाट पोड का इंचार्ज हूं पोट खाली है, ये सही टाइम है, मैं इसे तुबारा बनाओंगा, इसे खाने के दो तरगे, एक फ्राइ करके खाना, और दूसरा स्टीम करके खाना, तो आज रात के लिए क्या बनाना ये सुझाओ मेरा होगा, मुझे उसका इतजा नेगा, फ्रीम फिल्कुर ठीक है, तुम स सबसे पहले शेलो फ्राइ करना होगा, हल्के से पकाओ, और फिर पलट दो, शक्र और सौय सौस स्वाद के लिए, चीक है, तो पहले वाना खाओ, चलो, ये क्या है, मैं बहुत खुचू, मैंने जे सर, ये तो बहुत स्वादिश है, आपको कैसा लगा मैनेजर? ये तो स्वादिश्ट है, मैं इसे अब ही खा लेता हूँ, असलिये होट पोट वो होता है, जिसके चारो और लोग बैठ कर खुश्यों कर खाते हैं, खाना सच में स्वादिश्ट था, होट पोट को इस होट पोट गवान अपर छोड़ दो, ये होट पोट के किसी पे दिश्ट का स्वादिश्ट बना देगा, अच्छा, अलि हा, इसकी मदद से हम ऐसे मैं होट पोट को फिर से इस्तमाल करेंगे, ठीक है, कल करते हैं, एई दो मिता, चल्दी आओ, तुमने आने में देर कर दी, मैंने कर रहे हो, क्या कर रहे हो, चलो रहे से मैं होट पोट शुरू करते हैं, होट पोट, मिस्टर होट पोट गवर्नर अंदर आ रहे हैं, जल्दी करो, होट पोट की चीज़ें बहार निकालो, चीज सुनो, जाओ, पीछे ख़रे हो जाओ, क्या कहा तुमने, नहीं नहीं जान, ये मैं नहीं कह रहा, रुको जर, ठीक है, तो अब रहे से मैं होट पोट शुरू करते, जब से पहले चीज़ों को चेक कर लेते हैं, जो चीज़े आप नहीं खा सकते हैं वो या नहीं होगी, इसकी सीजनिंग मुझ पर छोड़ दो, अब लाइट बंद कर दो, अच्छा ठीक है। इंग्रेडियन्स दालिये। ये उपल गया है। अब सब इसे खाओ। चेब आड़े। वाँ येशे है। सच में स्वादित हैना जियान। हाँ, बहुत स्वादित है। इसका जूरा, पिल्टेड चॉकलेट के साथ मिला दिया था। अभी ये इतना स्वादिश्ट बनाज था। ये तो थोड़ा समीत है। जो कि बहुत अच्छा लगता है। इसमें तो पटैटो चिप्स भी है। ये बहुत अच्छी तरीपे बने है। इसमें जो स्रॉपेरी है वो भी बहुत इच्छी है। असली हॉटबोट वही होता है जिसके चारों और लोग बैटकर खुश होकर साथ बिखाते है। इसमें होटबोट नहीं है। इसमें होटबोट नहीं है। अले साथ तो जाओ। मसा ही आगया। जो भी होजिया ने सबसे जादा खाया है। तूरे बॉन ही अभी तक नहीं निकला है। बड़ी अचीब बात है। सुनन अभीता, तुम दोनों के लिए मैंने फ्रिज में केक रखा है। वाह। वाह। आखे होटबोट के बाद हमारे पेट में केक लिए जगह है। होटबोट होटबोट तयार करो। अज़े नहीं। इसमें दूठ, नारियल के दूठ दूठ दोनों डालो और केक को पोट में। और फिर बाता आप, नारियल के दूठ वाला केक होटबोट तयार है। यह बहुत वादश्त है। लेकिन मैं साच केक खाना चाहता था। अज तो मैंने बहुत ज़्यादा खाली अनूवता। खत्वो मिस वाटना में। हाँ करमा करें पर। होट पोट। होट पोट कहा है, कहा है, कहा है, बताओ पोट कहा है। अरे नहीं, वो बसकिसी का नाम ले रही थी। शान्ट हो जाओ। जोड़ी से इसका कुछ करो। असल में ये ग्याजट को इस्तमाल करने मारा पोट से जड़ा होना चाहिए। ये खुश्वो तो। ये ओडिन का होट पोट है। होट पोट पोट अन्दर आ रहे हैं। सब सुनो, मुझे ओडिन होट पोट का स्वाद चखना है। ये गलत है। ये ओडिन होट पोट से इड़ी है। ये क्या कह रहा है जो रिमान। हर साल हम इसी तरह बनाते हैं। अगर पसंद नहीं है तो नहीं काना चाहिए था। लेकिस बात वो नहीं है। मैं अब इस होट पोट को सही तरीके से बनाता हूँ। जो करना है करो। जाओ चल्दी इसकी चीजें लेकर आओ। जाओ इस पर ध्यान दो और मिला। जाओ करता हूँ। और खुमा। जाओ। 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 जाओ बच्चो घाना तयार है जाओ। जबताओ। यह वाला ओडन यह वाला ओडन कौनसा हॉट पॉट ज्यादा स्वादिश्ट है। सच बताना डर्ना नही। क्या लेकिन क्यों पता नहीं लेकिन इसका स्वाथ ज्यादा अच्छा है अरे नहीं असली ओडन क्यों हार गया राज सच में इसका स्वाथ ज्यादा अच्छा है इस टेस से तुम्हें हार गया हम हमेशा ऐसे ही बनाते हैं इतनी एक्सिसाइज करने के बाद हमें थोड़ा नमक वाला खाना पसांद आता है अच्छा अब संचा क्या बात है यह क्या हुआ मैं होट पॉर्ट गवर्णर हो और मैं इंसे हार गया गवर्णर? लेकिन इस गोड़ा होट स्पॉर्ट जनरल है वो हुआ अपने जड़ल है जो गवना से उचे पत पर होते है मैं हार मानता हूँ